श्री राघवेंद्राय नमः। आप देख रहे हैं समाचार पत्र में छपे एक समाचार को, कानून के फेर में बिहार के नए कानून मंत्री। 16 अगस्त को इस बाहुबली को समर्पण करना था न्यायालय में, लेकिन ये कानून मंत्री का शपथ ग्रहण कर रहा था। धन्य है बिहार, धन्य है बिहार के विकास बाबू, नीतीश बाबू, बिहार बाबू। बिहार में बहार है, नीतीश कुमार हैं। APHARAN MANTRI का अलग व्यवहार है। इन पर न्यायालय ने संज्ञान ले लिया है। बहुत कोशिश किए कि हाई कोर्ट से इनको अग्रिम जमानत मिल जाए, लेकिन इनको हाई कोर्ट से अग्रिम जमानत नहीं मिली। हाई कोर्ट ने कहा कि आप चले जाओ श्रीमान कार्तिकेय सिंह निचली अदालत में, जहां पे आपके मुकदमे चल रहे हैं, गुण दोष के आधार पर जमानत वो देंगे, हम कौन होते हैं। यानी हाई कोर्ट से इनकी अग्रिम जमानत टूट गई। ये आ गए नीचे के कोर्ट में, नीचे के कोर्ट में संज्ञान लेते हुए इन पर बेलेबल वारंट इशू कर दिया। अब नई सरकार में इतनी भी क्या बौखलाहट है, इतनी भी क्या बीजेपी से दूरियां हैं। अरे बीजेपी अलग है और जनता अलग है। ठीक है, बीजेपी आपकी पार्टी को तोड़ने का काम कर रही थी श्रीमान नीतीश कुमार जी, लेकिन जनता के तो हो करके बात कीजिए। ये कानून तोड़ने वाले आपको क्यों अच्छे न लगने लगे? वो भी आपने इस कानून तोड़ने वाले को कानून मंत्री बना दिया। और समाचार पत्रों में निकल रहा है, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ये समाचार छाया हुआ है, बिहार की कितनी नुक-, बिहार का कितना नुकसान हो रहा है। आप जरा देखिए तो, खिलखिला के हट हंसती हुई ये ओठें क्या कह रही हैं। ये बाहुबली अनंत सिंह के दोस्त हैं। आहा, अनंत सिंह पर 10 साल की सजा हुई और वो जेल के अंदर चले गए। <coughs> बच गई उनकी विरासत और उनकी विरासत को संभालने के लिए आ गए कार्तिकेय सिंह। कार्तिकेय सिंह जिनका कि नाम अपहरण में नामजद अपराधी है, जिसके केस को कोर्ट ने संज्ञान लिया है। ये भी सच्चाई है कि बहुत कोशिश किए कि हाई कोर्ट से अग्रिम जमानत मिल जाए, नहीं मिली। न्यायपालिका जिंदा है। महामहिम न्यायमूर्ति ने तेरह करोड़ जनता के साथ न्याय करते हुए न्याय का पक्ष लिया और इस अपहरण में शामिल जिसका नाम आया, आप सच्चाई क्या आप नहीं जानते, वो तो दूध का दूध पानी का पानी होगा न्यायालय में। ये अपराधकर्मी, ये अपराधी कैसे खिलखिला के हंस रहा है, इसकी कुटिल मुस्कान तो समझिए जरा। और वो ये कह रहा है, मैं वही हूं, मैं वही हूं अपराधी जिसकी जमानत को टर्न डाउन कर दिया हाई कोर्ट ने, और देखो मैं कानून तोड़ने वाला हूं और मैं KANOON MANTRI बनूंगा। अब बन गया। नीतीश कुमार कहते हैं कि मेरी पार्टी को तोड़ रही थी भाजपा, ये कह रहे हैं मैं कान, तो इसका मतलब क्या है कि भाजपा से आपको अगर कोई प्रतिद्वंदिता है, अगर खुन्नस है, वो तो बात समझ में आती है, लेकिन ये बात समझ में नहीं आती है कि भाजपा का खुन्नस आप जनता से निकालिए, भाजपा का खुन्नस आप संविधान से निकालिए, बिहार में कोई संविधान रहने न दीजिए। आप तो सुशासन बाबू हैं, आप तो कहते हैं जीरो टॉलरेंस है गुंडई के खिलाफ, कहां गया वो? इसलिए कि इस आदमी की पैरवी तेजस्वी यादव ने की है और श्रीमान नीतीश कुमार को बिहार में बाहर है, नीतीश कुमार हैं, ये इतना हिम्मत नहीं है कि जिसको तेजस्वी यादव ने रिकमेंड किया है, अनुमोदित किया है, उसको हम मंत्रिमंडल से निकाल दें। कहाँ रहा बलगरुक तुम्हारा, देखिए अनंत सिंह को, आंखों पे चश्मे, ये सफेद शर्ट जितनी है उतनी ही इसकी काली कमाई है। काली कमाई का बादशाह अपने दोस्त कार्तिकेय सिंह के द्वारा अपार संपत्ति अर्जित करने वाला। और जानते हैं कार्तिकेय सिंह मामूली शिक्षक, आमदनी कितनी, 22 करोड़ से बेसी शो किया है। 22 करोड़ से बेसी एक डॉ-, एक डॉक्टर, एक कलेक्टर, एक इंजीनियर के यहाँ भी इतनी संपत्ति नहीं मिलती है।
तो ये उद्योग चलाते हैं ना, ये अपहरण उद्योग के यही है कार्तिकेय सिंह, यही है कार्तिकेय सिंह। इन चेहरों को पहचानिए और पहचान करके देखिए किस तरह से करोड़ों करोड़ों अरबों का ये मालिक बन बैठा है। 22 करोड़ से ऊपर की संपत्ति तो इसने डिक्लेयर की है। कहां से आया ये 22 करोड़? आप कल्पना कर सकते हैं जिसके चेले के पास 22 करोड़ है, उस अनंत सिंह के पास कितना होगा? उसे तो 10 साल की सजा हो गई। और इस पर कोर्ट ने जब वारंट निकाला, जिस दिन इसको न्यायालय में जमा इसको जाना था, उस दिन ये कानून मंत्री का शपथ ले लिया, इसलिए कि कानून तोड़ने वाला है। धन्य है नीतीश कुमार, बड़ा बढ़िया बिहार सरकार चला रहे हैं आप। बिहार में बाहर है नीतीश कुमार है, आ कानून मंत्री पर अपहरण का व्यापार है। कानूनी मंत्री, आप झा जी की फिल्म को याद कीजिए, अपहरण उद्योग किस तरह से बिहार में चल रहा था। उनके सूत्रधारों में एक कार्तिकेय सिंह। कार्तिकेय सिंह पर अपहरण का आरोप लगा है, सच्चाई क्या है मैं नहीं जानता, लेकिन बातें यही तो आ रही हैं यूट्यूब में, प्रिंट मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में। और ये भी सच है कि इसने हाई कोर्ट में अपनी अग्रिम जमानत, अगर ये निर्दोष होता तो इसकी अग्रिम जमानत मिल चुकी होती। कोर्ट, निचली अदालत ने संज्ञान लिया है, इसको इसको पत्र भेजा है तुम कोर्ट में खड़ा हो जाओ, लेकिन ये कोर्ट नहीं जा रहा है क्योंकि इसको कानून मंत्री की का शपथ ग्रहण समारोह में जाके शपथ लेना है और नीतीश कुमार के चेहरे को बुलंद करना है। बिहार में बाहर है नीतीश कुमार है, अपहरण का व्यापार है, चल पड़ी है गाड़ी। अनंत सिंह, अनंत सिंह बाहुबली 10 साल के लिए सलाखों के अंदर गया है। 10 साल के लिए सलाखों के अंदर गया है। और उसी का ये साथी सरगना कार्तिकेय सिंह क्या नहीं कर रहा है। इसकी इसकी जिम्मेवारियां भी कम नहीं है, क्योंकि दागदार मंत्रियों को धोना जो है, राजनीति में दाग अच्छे हैं। अगर वो रामानंद यादव के हैं, सुरेंद्र यादव के हैं, ललित यादव के हैं। अब सुरेंद्र यादव भी साफ हो करके सफेद कपड़ा पहन करके निकलेंगे और जनता की भलाई की बात कर, जिन पर नौ नौ आपराधिक मुकदमे हैं।
सुरेंद्र यादव मगध का बाहुबली, जिसके नाम से लोग थर थर कांपते हैं, नीतीश कुमार का ये बिहार है। अरे आपको भाजपा से खुन्नस थी, भाजपा से निकालते, आज जनता से क्यों निकाल रहे हैं? यही जनता तो पूछ रही है कि हमारे सर पे आपने कार्तिकेय सिंह को क्यों बांध दिया, हमारे सर पे आपने सुरेंद्र यादव को क्यों बांध दिया, हमारे सर पे रामानंद यादव को क्यों बांध दिया, हमारे सर पे आपने ललित यादव को क्यों बांध दिया। इंतकाम की आग में इतनी झुलस रहे हैं आप कि भाजपा को छोड़ करके बिहार की जनता से आप इंतकाम लेने लगे। थोड़ा दया कीजिए, कार्तिकेय सिंह को की थोड़ा इंक्वायरी करा लीजिए, आप अपने से समझ लीजिए कि बातें क्या हैं। क्या वाकई में जो प्रिंट मीडिया में और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में चल रही है कार्तिकेय सिंह के बारे में, अगर वो सच है?